नमस्कार, मैं नाजमिन खान, आप देख रहे हैं SPN9news। शादी का दौर शुरू हो चुका है और पार्टियों में ही शादी का दौर देखा भी जा रहा है। बीते वक्त ये सामने आया था कि अदिति सिंह ही कांग्रेस के ही एक विधायक के साथ शादी रचा चुकी है और बड़ी धूमधाम से उनकी शादी नवंबर में हुई थी। 21 नवंबर को उनकी शादी थी और बेहद ही खास तरीके से अदिति सिंह की शादी भी हुई थी। वो कांग्रेस विधायक हैं और पंजाब के एक उन्होंने शादी की थी, वो भी शादी के बंधन में बंधी थी और अंगद सिंह सैनी से उन्होंने 21 नवंबर को शादी रचाई थी और भव्य तरीके से अदिति सिंह की शादी भी हुई थी और उस शादी में काफ़ी नेता भी मौजूद थे, राजा भैया भी देखे गए थे। वो ये भी कहते हुए देखे गए थे कि उनको वो अपनी बेटी के रूप में मानते हैं। अब ऐसा ही सिलसिला चलते हुए एक और नेता का सामने आया है कि उनकी शादी होने वाली है, लेकिन वो विपक्ष की पार्टी से किसी एक नेता से शादी करने वाली हैं, एक बड़ी वजह बन जाती है। आपको बता दें, pankhuri pathak जो अभी फिलहाल कांग्रेस की पैनलिस्ट मीडिया पर्सन है, वो कांग्रेस की मीडिया पैनलिस्ट pankhuri pathak अब सपा के एक नेता के साथ शादी करने वाली हैं। उन्होंने इसका खुलासा भी कर दिया है। अभी शादी का सिलसिला चल चुका है और ये शादी का दौर पार्टियों में भी देखा जा रहा है और काफ़ी दिलचस्प बात भी है कि काफ़ी टाइम से pankhuri pathak कहीं दिखाई नहीं दे रही थी, वो खामोश थी। दरअसल कहा जाता है कि वो प्रवक्ता थी पहले, वो काफ़ी कुछ कहती हुई भी नज़र आती थी, लेकिन अब ये सिलसिला चल गया है कि वो कहीं खामोश थी, गायब दिखाई दे रही थी, लेकिन अब वो अपनी शादी की खबर लेकर मीडिया में सुर्खियां बटोर रही हैं। जी आपको बता दें, अब उनकी शादी की तारीखें भी तय होने वाली हैं और दिसंबर में ही वो शादी करने वाली हैं। उन्होंने इस बात की जानकारी दी है कि 1 दिसंबर वो दिल्ली के वसुंधरा वाटिका में शादी करेंगी। और आपको बता दें कि पंखुड़ी नोएडा के निवासी अनिल यादव से शादी करती हुई नजर आएंगी। अनिल समाजवादी पार्टी के पूर्व राष्ट्रीय प्रवक्ता रहे हैं और यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव का उनका करीबी संबंध भी है। आपको ये भी बता दें कि 1 दिसंबर को जब pankhuri pathak शादी करेंगी तो भव्य तरीके से दिल्ली में उनकी शादी का ये नज़ारा देखा जाएगा। वहीं आपको ये भी बता दें कि pankhuri pathak की ये शादी लव मैरिज है। जी हाँ, आपको बता दें अरेंज मैरिज नहीं कि बल्कि पंखुड़ी या pankhuri pathak लव मैरिज करती हुई नज़र आएंगी। ये काफ़ी टाइम से चल रहा था कि जब पंखुड़ी अनिल यादव से प्यार करती थी और ये सिलसिला तब चला था कि जब वो सपा में थी और सपा के प्रवक्ता थी वो, उस दौरान ये भी देखा गया था कि अनिल यादव से उनका प्यार प्यार भरा सिलसिला चला और उसके बाद अब ये दोनों शादी करने वाले हैं। आपको ये भी बता दें कि दोनों के घर वाले राजी हैं और बेहद ही धूमधाम तरीके से इन दोनों की शादी भी होगी और तमाम राजनेता और काफ़ी लोग इनकी शादी में भी मौजूद होंगे। शादी में सपा और कांग्रेस पार्टी के कई नेता भी शामिल हो सकते हैं। बताया ये जा रहा है कि जो pankhuri pathak हैं वो कांग्रेस की मीडिया पैनलिस्ट हैं और ये दिल्ली की यूनिवर्सिटी में लॉ की पढ़ाई पढ़ चुकी हैं और उसके बाद इन्होंने पिछले ही साल विधानसभा चुनाव के दौरान सपा ने उन्हें पार्टी का प्रवक्ता बनाया था और पंखुड़ी समाजवादी पार्टी के छात्र संघ का चुनाव भी लड़ी थी। हालांकि परिवार की राजनीतिक पृष्ठभूमि तो नज़र नहीं आई, उनका कोई भी परिवार राजनीति में नहीं है, लेकिन pankhuri pathak लॉ करने के बाद राजनीति में उन्होंने कदम रखा और सबसे पहले उन्होंने सपा पार्टी को ही चुना। समाजवादी पार्टी में वो नज़र आई थी, लेकिन कुछ वक्त बाद ही कहा जा रहा है कि 2018 में सपा ने पैनलिस्ट की नई लिस्ट जब जारी की थी तो पंखुड़ी यादव का उसमें नाम नहीं था। आपको बता दें कि pankhuri pathak का उसमें कोई नाम नहीं था, जिसको लेकर उन्होंने नाराज़गी जताई और उन्होंने समाजवादी पार्टी को छोड़ दिया और कांग्रेस की तरफ रुख कर लिया। अब वो फिलहाल कांग्रेस की मीडिया पैनलिस्ट हैं और शादी की खबरों के साथ-साथ ये भी देखा जा रहा है कि वो काफ़ी एक्टिव होती हुई भी दिखाई दी हैं। आपको बता दें अब उनकी शादी 1 दिसंबर को होगी और बेहद ही धूमधाम तरीके से की जाएगी और ये कहा जा रहा है कि सपा के सभी नेता और कांग्रेस के सभी नेता वहां पर मौजूद दिखाई देंगे, क्योंकि दोनों ही पार्टी से pankhuri pathak का कहीं ना कहीं रिश्ता तो जुड़ा हुआ है। दोनों दोनों पार्टियों में पंखुड़ी यादव देखी गई हैं। अब उनकी शादी 1 दिसंबर को होगी और बेहद ही धूमधाम तरीके से अनिल यादव के साथ वो शादी के बंधन में बंध जाएंगी। अभी के लिए इतना ही, बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए spn9news के साथ।